ये दो ट्रेडिंग सेशंस को देखो, ये है फिफ्थ अगस्त का और ये है सिक्स्थ अगस्त का, ठीक है। तो इन दोनों को देखने में सेम ही लग रहा है, लेकिन अगर हम लोग इन दोनों को कंपेयर करें तो क्या डिफरेंस निकल के आएगा। तो यहाँ पे देखो इन दोनों का सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो है ऑलमोस्ट सेम ही है, ठीक है। और यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था, यहाँ पे मार्केट ओपन हुआ था नेगेटिव, और उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद मार्केट थोड़ा सा ऊपर गया और यहाँ मार्केट जब ट्रेडिंग सेशन की लो को ब्रेक किया तो मार्केट ने सीधा नीचे आ गया, ठीक है, सपोर्ट लेवल के पास आ गया और यहाँ से बाउंस करके मार्केट ने ऊपर गया। तो आज का ट्रेडिंग सेशन में क्या हुआ, आज मार्केट पॉजिटिव ओपन हुआ और यहाँ पे 15 मिनट्स का बहुत बड़ा कैंडल देखने को लिए मिला है, ठीक है। और मार्केट ने क्या किया, जो लास्ट डे का जो हाई था उसको भी तोड़ दिया। यहाँ पे देख सकते हो लास्ट डे का जो हाई था उसको भी तोड़ दिया, एक नया हाई क्रिएट किया, लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। उसके बाद क्या हुआ, मार्केट ने नीचे आ गया और आज का जो लो था उसको ब्रेक करने की कोशिश किया, लेकिन फिर से यहाँ पे ब्रेक नहीं कर पाया। फिर मार्केट ने कुछ टाइम बिताया यहाँ पे और उसके बाद मार्केट ने ब्रेक करके नीचे साइड आया। लेकिन जो क्लोजिंग था, आज का जो क्लोजिंग था वो कल का जो लो है, कल का लो देख सकते हो कहाँ पे है, 23,895, तो उससे ऊपर ही है। तो मेन पॉइंट ये है मार्केट आज नेगेटिव क्यों था, ये एक मेजर क्वेश्चन है। और नेक्स्ट फ्यू डेज क्या मार्केट नेगेटिव रहेगा या फिर मार्केट यहाँ से बाउंस लेके ऊपर जाएगा, और मार्केट अभी तक रिस्की है कि नहीं, ठीक है, ये कुछ मेजर पॉइंट है, ये हम लोग आज डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अगर हमने ग्लोबल मार्केट की बात करें तो लास्ट ट्रेडिंग सेशन में गिफ्ट निफ्टी नेगेटिव ओपन हुआ था लेकिन पॉजिटिव क्लोज हुआ था। तो उसका एक वजह है कि मार्केट आज पॉजिटिव ओपन हुआ और बहुत बड़ा गैप अप दिया। सेकेंड रीजन क्या था, यहाँ पे देख सकते हो जापान की मार्केट कितना परसेंट चेंज हुआ, 9.28%, 3000 पॉइंट्स पॉजिटिव क्लोज हुआ। तो इसका असर भी हम लोग को आज का ट्रेडिंग सेशन में देखने को लिए मिला है। तो यहाँ पे डाउ जोन्स भी पॉजिटिव क्लोज हुआ था, लेकिन जो यूएस मार्केट है अभी तक नेगेटिव है, यहाँ पे नैस्डैक भी नेगेटिव है और यूरोपियन मार्केट भी यहाँ पे नेगेटिव है। तो कल का ट्रेडिंग सेशन कैसा रहेगा, सपोर्ट और रेजिस्टेंस कहाँ रहेगा, कहाँ हम लोग बाय करेंगे, कहाँ सेल करेंगे, निफ्टी और BankNIFTY दोनों में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे BankNIFTY में देख सकते हो कि यहाँ पे एक बहुत बड़ा गैप क्रिएट हुआ है और आज का जो मार्केट क्लोज हुआ है कल का क्लोजिंग से नीचे ही आज क्लोज हुआ है, ठीक है। तो हम लोगों को लेवल वाइज कमकस करना है और यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कौन सा है ये मैं बता देता हूँ। जो इमीडिएट सपोर्ट लेवल है वो है 49,500 और उसके बाद है 49,350। जो रेजिस्टेंस है वो है 50,690। अगर मार्केट ने यहाँ तक आ गया 50,690 तो यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर देखने को लिए मिल सकता है, क्योंकि अभी भी मार्केट बियरिश है। और मार्केट गिरने का एक मेजर रीजन क्या था वो मैं कल Telegram Group पे लिख दिया था कि एफ I I, D I I और क्लाइंट का पोजीशन क्या था।
तो नाइट को ये डेटा आता है एफआईआई का, तो मैंने Telegram Group पे अपडेट कर दिया था कि एफआईआई का जो डेटा है वो नेगेटिव है। ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड करोड़ का उन लोगों ने पोजीशन बना के गया था, सेलिंग पोजीशन बना के गया था और उन लोगों का पोजीशन नेगेटिव था और प्रो का भी पोजीशन नेगेटिव था और क्लाइंट का जो पोजीशन, रिटेलर का जो पोजीशन था वो पॉजिटिव था, ठीक है। तो अभी तक आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अभी जाके ज्वाइन कर लो, ठीक है। तो आज मार्केट गिरने का जो मेजर रीजन क्या था, एक है selling pressure of SII, SII का जो बहुत बड़ा सेलिंग प्रेशर है उसका वजह, और यूएस मार्केट, ठीक है, यूएस मार्केट का नेगेटिव सेंटीमेंट। तो यहाँ पे सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल ये मार्क कर लो। निफ्टी फिफ्टी का जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो सपोर्ट लेवल है twenty three thousand nine ten और उसके बाद है twenty three thousand seven fifty, ठीक है। ये दोनों इमीडिएट सपोर्ट है और उसके बाद है twenty three thousand six fifty five और जो रेजिस्टेंस लेवल है twenty four thousand three sixty four. अगर मार्केट ने यहाँ तक आ गया तो यहाँ से एक सेलिंग प्रेशर देखने को लिए मिल सकता है, ठीक है। तो मार्केट रिस्की है कि नहीं, मार्केट अभी भी रिस्की है, तो हम लोग को लेवल वाइज और डेटा वाइज काम काज करना है, ठीक है। तो नाइट को एफआईआई का डेटा आएगा वो मैं Telegram Group पे अपडेट कर दूंगा। अगर आप लोग को सेफ ट्रेडिंग करना है तो अभी जाके हमारा फ्री टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। ओके, ठीक है, तो मिलते हैं कल के ट्रेडिंग सेशन में।